Dear Students, Welcome to RCI As You Have Bansur Online Classes आज हम डिसकस करते हैं Absolute Error, Relative Error and Percentage Error दोको जब भी हम कोई Experiment करते हैं तो ये तेनू टाइप की जो Error है ये अपने को Calculate करने होते हैं तो ये क्या होते हैं इनको समझते हैं One by One इसको एक Example से समझते हैं मालो हमने कोई Experiment परफॉर्म किया और पर्स्ट ताइम जब हमने Experiment परफॉर्म किया तो उसकी Reading आती है अपनी Support That A1 Second Time जब उसको हमने Perform किया तो Reading आती है A2 Third Time किया तो आती है A3 ऐसे हमने उसको End Time हमने उसको Perform किया तो अपनी Reading आती है A1, A2, A3, A1 Reading आती है clear है कि नहीं अब question यह है कि इसमें से सई value कौन सी है किसको हम सई माने तो देखो सई हम इनका average निकालते हैं या mean निकालते हैं उसी को हम true value consider करते हैं clear है तो इन सब का हम mean निकालेंगे mean value या true value जिसको हम कहते हैं और true value उसको हम लेखेंगे am से mean m for mean तो देखो mean कैसे निकालेंगे सब को add कर देंगे और जितने भी यह ट्रम्स हैं उतने से divide कर देंगे तो देखो सब को add करते हैं a1 plus a2 plus a3 plus जितने भी हैं सब को हम add कर देंगे यहां पर n है और divide कर देंगे n से जितने भी ट्रम्स हैं ठीक है जैसे पांच होते तो पांच से divide कर देते ओके यह आ गया इनका mean अब यह वाली जो value आएगी इसको अपने को true value मानना है clear है अब हम बात करते हैं absolute एरर रिलेटिव एरर और percentage के बारे में सबसे पहले बात करेंगे absolute एरर के बारे में absolute एरर तो absolute एरर जो होता है यह mean value और जो measured value होती है उनका जो difference होता है absolute एरर तो यह होता है difference between true value and measured value ठीक है तो यह अपनी जो mean value होती है उसको हम true value consider करते हैं और यह है हमारी measured value first experiment में हमने इतना measure किया था second में इतना third में इतना और nth वाले measurement में यह किया था clear है तो अब हम बात करेंगे देखो absolute एरर इन पस्ट measurement absolute एक चीज़ और ध्यान रखना यह जो absolute error होता है इसको हम delta a से denote करते हैं absolute error इन पस्ट measurement तो इसको हम लिखेंगे डेल्टा a से पस्ट measurement में फाइंड आउट कर रहे हैं तो उसको लिख देंगे a1 तो यह जाएगा am into a1 ऐसे ही similarly absolute error in second measurement तो इसको हम लिखेंगे delta a2 से यह जाएगा mean value minus measured value second time जब हमने experiment या था तो हमारी जो measured value है यह है a3 sorry a2 तो यह जाएगा a2 similarly third measurement में absolute error आएगा यह जाएगा delta a3 equals to am minus a3 and dot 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 nth वाले में निकालेंगे तो यह जाएगा delta a n equals to mean value minus a nth वाले measurement में measured value clear है तो यह है अपने absolute error पस्ट measurement में यह second measurement में यह third में और यह nth वाले measurement में clear है उसके बाद हम find out करेंगे mean absolute error मतलब यह जो भी absolute error आएगे हैं अब इनका mean निकालेंगे clear है तो चलो देखते हैं इसको अब है अब है अब है अपना mean absolute error absolute error को हम लिखते थे delta a से mean इसका निकाल दें तो यह जाएगा delta am clear है तो कि रोकती हो गुरूती है तो देखो यह थे अपने absolute error यह वाला पस्ट measurement में यह second में थार्ड में यह है इन सब का हम mean निकालेंगे mean कैसे निकालते हैं सब को add कर देंगे और जितने हैं उससे डिवाइड कर देंगे बट उसमें एक चीज़ और ध्यान रखना हम इन सब का मोड लेंगे मोड का मतलब अगर यह value negative भी आ रही है तो इसको अपने को positive रखना है मीन absolute error हो जाएगा delta am equals to इन सब का mean निकालते हैं delta a1 plus delta a2 plus delta a3 plus delta dot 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 जितने भी हैं सब को add कर देंगे delta an पुरिन सब का मोड लेंगे मोड का मतलब यह है अगर यह value negative भी है तो उसको हम positive लिखेंगे positive है तो already positive हो गई divided by n clear है mean निकालने के लिए पहले सब को add कर देते हैं फिर divide कर देंगे जितने भी हैं तो यह निकल जाएगा अपना mean absolute error clear है सबसे पहले हमने निकाला था mean value उसके बाद हमने find out की थी absolute error फिर mean absolute error calculate करेंगे उसके बाद आता है फिर relative error इसको हम fractional error भी बोलते हैं फ्रेक्शनल एरर क्लियर है तो देखो फ्रेक्शनल एरर या relative error होता है इसको हम define करते हैं it is the ratio of mean absolute error error and mean value यह जो mean absolute error आये था अपना delta am और जो mean value थी am दोनों का जो ratio होता है उसको हम कहते हैं relative error clear है तो फोर्मला हो जाएगा देखो relative error का mean absolute error sorry mean absolute error divided by mean value इसको हम बोलते हैं relative error clear है उसके बाद आता है अपना last mean percentage error percentage error क्या होता है relative error को जब हम percentage की form में express करते हैं तो उसी को हम बोलते है percentage error तो देखो कैसे लिखेंगे यह relative error है अपना उसको हम percentage की form में लिख लेंगे देखो percentage form में लिख सकते हैं hundred percent hundred percent का मतलब होता है one तो इसको हमने percentage की form में लिख दिया तो यही बन जाएगा percentage error value put कर देंगे relative error की delta am upon में am into hundred percent तो यह बन जाता है अपना percentage error एक चीज़ और ध्यान रखना जब भी हम error को लिखेंगे तो उसको plus और minus में लिखेंगे यह error ज्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है इसको example के माद्यम से समझते हैं क्यों लिखते हैं ऐसा जैसे support that आप से किसी ने पूछा कि भी जैपूर से और डेली की distance कितनी बताओ तो आप कहते हो कि लगबगी जो distance है यह 300 km है अब यह exact तो है नहीं कि 300 km है यह हो सकता है 300 1 हो यह हो सकता है 298 हो तो इसलिए हम इसको जब लिखेंगे distance between जैपूर और डेली तो इसको हम इस टाइप में लिखते हैं 300 प्लस माइनस 2 km clear है 300 तो इसकी अपने को लग रहा है बट उसमें थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है 2 km ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है इसलिए जब भी हम एर्र को लिखते हैं तो इस टाइप से लिखेंगे clear है यह उसकी main value होगी यह true value होगी और यह उसका absolute error होगा clear है तो इस टाइप से हम लिखते हैं जब भी error में हम पढ़ेंगे कोई भी चीज़ को ठीक है क्योंकि fix कुछ भी नहीं होता है जैसे अगर मैं आप बोलू इस span की length calculate करो तो उस case में भी आप बोलोगी इस span की length है 10 cm बट यह exact नहीं है इसमें error हो सकता हो सकता है तीसरा हमने पढ़ा था relative error और चोता हमने पढ़ लिया है percentage error यह चारू अपने को आने चीए उसके बाद हम इनके उपर based numerical try करते हैं तो एक हम question करेंगे जिससे हमने जो भी यह पढ़े हैं सब अपने clear हो जाएंगे कि घड़ करते हम करेंगे